क्या आप जानते हैं कि आलू भी हमारी स्किन केयर में काफ़ी हेल्पफुल होता है? क्यों होता है? क्योंकि इसमें होता है vitamin C, copper, sulphur, iron, vitamin B, potassium and calcium, जो कि हमारे चेहरे की रंगत को सुधारने के साथ साथ अगर मुहासे हैं, काले घेरे हैं तो उन समस्याओं को भी दूर करता है। तो चलिए मैं आपको बताती हूँ कि इससे हम कैसे फेस पैक तैयार करेंगे। सबसे पहले आपने एक आलू लेना है, उसे कद्दूकस कर लेना है और फिर एक नेट की हेल्प से या फिर कोई भी मसलिन क्लॉथ हो तो उससे आपने इसका जूस अलग कर लेना है। इसे हम अलग अलग समस्याओं के लिए अलग अलग तरीके से यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि आज हम स्किन पर ग्लो लाने के लिए एक फेस पैक बना रहे हैं। अगर आपकी आंखों पर सूजन रहती है तो आप एक आलू की स्लाइस लें और अपनी सूजी हुई आंखों के ऊपर रख लें, क्योंकि घंटों तक हम स्क्रीन पर काम करते हैं तो कई बार आंखों पर सूजन आ जाती है। तो आप आलू की एक मोटी स्लाइस काटें और अपनी आंखों पर 10 मिनट के लिए रख लें और ऐसा करने से आपकी आंखों की सूजन धीरे धीरे कम हो जाएगी। और साथ में अगर चेहरे पर किसी तरह के दाग धब्बे हैं, acne scars हैं, ये उन्हें भी रिमूव करने में आपकी हेल्प करेगा। अब इसमें एक चम्मच डालना है ग्लिसरीन। ग्लिसरीन से हमारी स्किन में मॉइस्चर बना रहता है, हमारी स्किन सॉफ्ट रहती है। जिनकी स्किन काफ़ी ड्राई रहती है, खिंची खिंची सी रहती है, तो उन्हें ग्लिसरीन अपने फेस पैक में ज़रूर यूज़ करनी चाहिए। अब इसके साथ ही हमने इसमें डालना है एक चम्मच कच्चा दूध। कच्चा दूध हमारी स्किन को डीप क्लीन करता है, जितनी भी गंदगी है, पॉल्यूशन है, सबको रिमूव करता है, जिससे कील मुहासे नहीं होते हैं और हमारा चेहरा खूबसूरत नज़र आता है। आपने देखा है ना कि जब बच्चे छोटे होते हैं तो उनकी स्किन कितनी क्लीन एंड क्लियर होती है और कितनी सॉफ्ट होती है। तो अगर हम अपनी स्किन के लिए कुछ ना कुछ ऐसा करते रहेंगे, होम रेमेडी यूज़ करते रहेंगे, तो हमारी स्किन भी क्लीन एंड क्लियर रहेगी, बिल्कुल जैसे कि बेबी स्किन हो। तो आज की रेमेडी में मैंने जैसे आपको बताया है, आलू का जूस लेना है, थोड़ा सा ग्लिसरीन डालना है और थोड़ा सा कच्चा दूध डालना है। इन तीनों को अच्छे से मिक्स करना है। फिर एक कॉटन की हेल्प से आपने इसे अपने चेहरे पर, हाथों पैरों पर अच्छे से अप्लाई कर लेना है। फिर 10 मिनट के लिए इसे छोड़ देना है और उसके बाद आप इसे सादे पानी से वॉश कर दें। आप इसे हफ्ते में दो बार ज़रूर लगाएं। जैसे जैसे आप इसे यूज़ करेंगे आपके चेहरे की रंगत में निखार आता जाएगा। अब ये जो बच गया है इसकी हम आइस जमा लेंगे। रोज़ रात को आप सोने से पहले अपने फेस पर आइस मसाज करेंगे तो जो आपके ओपन पोर्स लार्ज हो गए हैं वो भी श्रिंक होंगे, जिससे फाइन लाइंस एंड रिंकल्स भी रिड्यूस होंगे और आपके चेहरे पर रंगत आएगी। तो देखिए ये 10 मिनट के बाद सूख गया और इसे मैंने सादे पानी से ही वॉश किया है। इसे वॉश करने के बाद मुझे अपनी स्किन इतनी सॉफ्ट लगी और जो निखार आया वो अलग। तो आप भी देर मत कीजिए, जल्दी से इसे बना लें और यूज़ करके बताएं कि आपको इसका कैसा रिज़ल्ट मिला।